Hello friends, good morning, नमस्ते and welcome to my vlog. कैसे हो आप लोग? I hope everyone is doing good. तो आज है सुबह का टाइम, वीर स्कूल गया है, वेदांत अभी गया नहीं है, थोड़ी सी देर से जाएगा तो वो लंच करके जाने वाला है। तो मैंने सोचा आज फटाफट से एक यमी सा लंच बना दूँ, तो उसी की प्रिपरेशन करने लगी हूँ अभी। एक्चुअली अभी चाय भी नहीं हुई है सुबह की, मुझे सुबह सुबह के टाइम पे चाय तो एक कप तो अच्छे से चाहिए ही, तो वो भी बनाऊंगी। पर दूसरी तरफ मैं यहाँ पे रख दूँगी दाल। तो तूर की दाल है, वन थर्ड कप वॉश करके रखी है, हाफ यहाँ पे डाला है टमाटो और वन कैरेट डाला है। बच्चे लोग कैरेट ज़्यादा खाते नहीं है ना, तो इस तरह से दाल में दे के डाल के दे दो ना तो वो पता भी नहीं चलेगा, इस तरह से मैश हो जाएगा। यहाँ पे हल्दी पाउडर, सॉल्ट, थोड़ा सा घी और मेथी के दाने डाल दिए हैं। तो मैं आज बना रही हूँ बेसिकली गुजराती स्टाइल की दाल, जो बहुत टेस्टी लगती है। और एक दो चीज़ ऐसी डालेंगे कि एकदम परफेक्ट लगेगी, राइस के साथ एकदम यमी लगती है। और उसके साथ एकदम सिंपल सी सब्ज़ी बनाऊंगी जो मेरी मम्मी बनाती थी हम छोटे थे तब। सिर्फ एक चेंज करूँगी, जो हम लोग नहीं खाते थे पहले वो चेंज कर दूँगी, तो, तो थोड़ा सा प्रोटीन वैल्यू बढ़ जाएगा इसमें। तो चाय के लिए भी पॉट निकाल लिया है और दूसरी तरफ मैं राइस भी रख दूँगी। तो दाल राइस और साथ में सब्जी रोटी बनेगा आज। और वीर आएगा ना तो वीर भी यही खा लेगा और हमारा भी लंच यही हो जाएगा। यहाँ पे चाय भी रखती है मैं, और यहाँ पे कॉलीफ्लावर को मुझे वॉश करना है, तो उसके लिए यहाँ पे पानी में बेकिंग सोडा डाल दिया है, रेगुलर वाटर है। तो कॉलीफ्लावर के इस फ्लोरेट्स को हम पहले तीन चार पानी से अच्छे से वॉश कर लेंगे, रेगुलर जो वाटर होता है ना उससे। उसके बाद इसमें डाल लेंगे टेन टू ट्वेल्व मिनट्स तक। उसके बाद वॉश कर लेंगे और फिर यूज़ करेंगे। तो इसमें कोई भी कचरा हो या कुछ ऐसी चीज़ें हो ना वो निकल जाएगी। जो भी कोई भी पेस्टिसाइड्स या ऐसी चीज़ें हो ना वो भी थोड़ी बहुत निकल ही जाएगी। जो डस्ट और अंदर बहुत सारी चीज़ें रह जाती है, ऐसे ही वॉश करेंगे तो निकल जाएगा वो। और मैं आज सब्जी में यूज़ करूँगी ये न्यूट्रेला। इंडियन स्टोर गई थी ना तब मुझे मिनी चंक्स मिल गए, बहुत बड़े बड़े वाले आते हैं ना वो चंक्स वाले तो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आते, और इस ये मैं सब्जी में डालूँगी। एक्चुअली इंडिया में जहाँ से हम हैं ना वहाँ पे इस तरह की वड़ी या ऐसी कुछ भी चीज़ें खाई नहीं जाती, तो ये न्यू एडिशन है हमारे लिए। वैसे आ, आजकल कई सारी चीज़ें ऐसी होती है ना, सब लोगों के डाइट में एक दूसरे के डाइट में आ ही गई है। और soya chunk तो अच्छी चीज़ है, प्रोटीन भी अच्छे से मिल जाता है। मेरे मम्मी लोग सोया खाते हैं पर सोया बीन्स के बीन्स खाते हैं, इस तरह की वड़ियाँ नहीं खाते हैं। तो मैं जो सब्जी मेरी मम्मी बनाती है उसी में सोया चंक्स भी डाल दूँगी, तो एक नया एडिशन हो जाएगा।
और आजकल सब लोगों का डाइट ऐसा हो गया है ना कि वर्ल्ड के किसी भी पार्ट में से सभी, जैसे हम घर में बनाते हैं ना, मैक्सिकन भी बनाते हैं, इटालियन भी बनाते हैं, चाइनीज़ फ्यूज़न food बना लेते हैं। अपना थोड़ा सा टेस्ट डाल दो और दूसरे का थोड़ा सा एडिट कर लो और एक नई रेसिपी हो जाती है। उसी तरह से इंडिया में भी डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में जो भी चीज़ें खाई जाती थी, जो पहले नहीं खाते थे, वो आज एक दूसरे के डाइट में अच्छे से घुल मिल गया है। जो अच्छी चीज़ें हैं वो एक्सेप्ट कर ही लेनी चाहिए, अपना लेनी चाहिए। और यहाँ पे आज का सुबह का टाइम है, धूप निकली है थोड़ी सी, तो मैंने सभी ब्लाइंड्स ओपन कर लिए ताकि धूप अच्छे से घर में आ जाए। धूप आने से घर में अच्छा भी लगता है और जो बैक्टीरिया जर्म्स होते हैं ना वो भी थोड़े बहुत किल हो जाते हैं। तो हमारा घर इस तरह का है, सुबह के टाइम में पूरा घर एक साइड से पूरे घर में धूप आ जाती है और शाम के टाइम में दूसरी साइड पे ओपन करो ना तो नॉर्थ, अब सॉरी ईस्ट और वेस्ट का है घर, तो पूरा दिन घर में धूप अच्छे से रहती है जो सनी हो तो। वैसे विंटर में यहाँ पे इतना ज़्यादा सनी रहता है नहीं, थोड़ी देर के लिए ही सनी था आज, तो उतनी देर के लिए ब्लाइंड्स अच्छे से ओपन कर ले और ग्लासेस वाली विंडो है ना दोनों साइड पर, तो अच्छे से धूप आ जाती है। यहाँ पे मैंने जिंजर और गार्लिक को पेस्ट जैसा कर लिया, मेरे पास था नहीं तो मैं इस तरह से फ्रेश ही यूज़ करूँगी। दाल के लिए और सब्जी दोनों के लिए कर लिया। एक पटेटो डालूँगी इसमें, तो रेड वाले पटेटो है ना वो हेल्दियर वन है, थोड़ा सा स्टार्च कम होता है रेगुलर पटेटो से। और ये स्वीट पटेटो आते हैं और जो रेगुलर पटेटो के बीच का जैसा लगता है तो अच्छा लगता है, खाने में भी इतना कोई प्रॉब्लम नहीं होता। और स्टार्च कम होता है तो थोड़ा सा खा लेते हैं तो कोई इतना हेल्थ इतना कोई प्रॉब्लम नहीं होता। रेगुलर पटेटोस बहुत सारा खाएंगे तो स्टार्च बहुत सारा आ जाता है। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई रख दी है और मस्टर्ड ऑयल यूज़ करूँगी। जैसे मस्टर्ड ऑयल भी एक ऐसी चीज़ है जहाँ हम इंडिया में हम है वहाँ पे मस्टर्ड ऑयल नहीं खाया जाता, पर एक अच्छी खाने का मस्टर्ड ऑयल हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है, तो अब हम लोग यूज़ तो हो गए हैं। तो यहाँ पे रेगुलर ही तड़का डाला है, अजवाइन और मस्टर्ड सीड्स डाले हैं, करी पत्ता, रेड चिली और साथ में डाला है हींग। गार्लिक और जिंजर की पेस्ट को अच्छे से रोस्ट कर लेंगे, थोड़ा सा गार्लिक ज़्यादा डालेंगे इसमें जिंजर से, और कॉलीफ्लावर और पटेटो साथ में ही डाल देंगे। तो एक सिंपल सी सब्जी है पर बहुत ही टेस्टी लगती है। इसे आप ड्राई भी बना सकते हो और चाहो तो थोड़ा सा इसे ग्रेवी वाली बनाना चाहो ना तब भी बना सकते हो। रेगुलर मसाला कर लेंगे, हल्दी पाउडर, रेड चिली पाउडर और सॉल्ट डाल देंगे। वैसे मैं ड्राई बनाऊंगी तो उसमें पानी नहीं डालूंगी, अगर आप ड्राई नहीं बना रहे तब भी पहले पानी नहीं डालना है, इसे अच्छे से ड्राई ही रोस्ट करना है जब तक ये अराउंड 80 टू 90% कुक ना हो जाए। यहाँ पे पटेटो एक पीस ऐसे ही रह गया था तो आ, कट कर लूँगी। वेदांत की स्कूल का ऐसा होता है ना, कई बार क्लब्स की मीटिंग ऐसे आगे पीछे होती है या कोई सब्जेक्ट में उसे नहीं जाना होता है उस दिन, ऐसी चीज़ें होती है ना, तो उसका स्केड्यूल इसी तरह का होता है। कई बार होता है देर से जाता है या फिर देर से आता है।
कई बार अर्ली भी जाता है। और यहाँ पे मैंने सोया चंक्स को अच्छे से गर्म पानी में सोक करके रख लिया था वॉश करने के बाद। उसके बाद फिर से इसे वॉश किया और उसमें से जो भी पानी है वो स्क्वीज़ आउट कर लिया सब और उसके बाद यहाँ पे डाला है। एकदम गर्मा गर्म पानी में बॉयल वाटर में डाल देंगे ना तो आपको पॉट में रख के बॉईल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पाँच से छः मिनट तक मैंने बॉयल वाटर में रख लिया था उसे। और यहाँ पे दाल भी अच्छे से प्रेशर कुक हो गई तो इसमें गार्लिक और जिंजर का पेस्ट डाल देंगे यहाँ पे। जिंजर थोड़ा सा ज़्यादा गार्लिक से तो ये दाल अच्छी लगती है। गुजराती स्टाइल की जो दाल बनाते हैं ना वो। अब क्या करेंगे, कैरेट्स को हाइड करना है, बच्चे लोगों को पता चलेगा ना कि इसमें कैरेट्स डाला है तो वो लोग खाएंगे नहीं, तो अच्छे से हैंड ब्लेंडर से मिक्स कर लेंगे ताकि कैरेट्स का कोई भी पीस अंदर रह ना जाए। थोड़ा सा हल्दी पाउडर और धनिया जीरा पाउडर। हल्दी पाउडर थोड़ा सा इसीलिए क्योंकि कैरेट से भी कलर आएगा और पहले भी थोड़ी सी हल्दी डाली थी प्रेशर कुक करने से पहले। और इसमें हम बेसिक मसाले करेंगे, सॉल्ट और रेड चिली पाउडर डाल देंगे यहाँ पे। पहले भी सॉल्ट डाला था प्रेशर कुक करते टाइम, तो इसको देख के डालना है यहाँ पे। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा कश्मीरी रेड चिली डाला क्योंकि बच्चे लोग इतना ज़्यादा स्पाइसी पसंद नहीं करते। और यहाँ पे वड़ा की दाल का मसाला डाला है, तो ये मसाले की एक चम्मच डाल देना ये दाल में तो एकदम एनहांस हो जाएगा फ्लेवर, आपको कुछ और डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी ज़्यादा। तो इस दाल का मसाला है ना वो मैंने आ, मेरे एक व्लॉग में शेयर किया था, तो उसकी लिंक मैं दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप चाहो तो शेयर कर सकते हो। सिर्फ एक चम्मच से इतना अच्छा फ्लेवर भी आ जाएगा और थिकनेस भी आ जाएगी दाल में। अब बना के रख दो ना तो कूल ड्राई प्लेस पे रखो ना तो तीन चार पाँच महीने तक अच्छा रहता है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता। पानी डाल के कंसिस्टेंसी एडजस्ट करके उसे रख देंगे बॉईल होने के लिए। दूसरी तरफ सब्जी भी हमारी ऑलमोस्ट लाइक 85 टू 90% रेडी हो गई। तो इस स्टेज में मैं टमाटर डाल दूँगी। तो मैं ड्राई सब्जी बना रही हूँ तो इसलिए टमाटर के पीसेस डाले यहाँ पे। अगर आपको ग्रेवी वाली बनानी है ना तो यहाँ पे टमाटर की पेस्ट करके डाल दीजिए और इसे एक दो मिनट तक भूनने के बाद इसमें पानी डाल दीजिए और गरम मसाला डाल के कंसिस्टेंसी आप एडजस्ट कर लेंगे तो ग्रेवी वाली सब्जी भी बन जाएगी। यहाँ पे dal का तड़का रेडी कर रहे हैं, तो ये दाल में है ना घी का तड़का डालेंगे ना तो बहुत टेस्टी लगता है। तो मैंने यहाँ पे एक चम्मच इतना ले लिया है घी। घी पसंद ना हो तो ऑयल यूज़ कर लीजिए, जो भी आपको पसंद है, पर घी का तड़का इसमें अच्छा लगता है। तो मस्टर्ड सीड्स और थोड़ा सा अजवाइन डाल दिया है। तो Gujarati cooking में मोस्टली मस्टर्ड सीड्स ही जाते हैं, जीरा का इतना ज़्यादा यूज़ नहीं होता है जितना मस्टर्ड सीड्स का यूज़ होता है। यहाँ पे मैंने रेड चिली होल डाल दी है और करी पत्ता, करी पत्ता भी बहुत सारा खाया जाता है हमारे यहाँ पे। और डाल दिया है हींग। तो दाल है तो फिर हींग तो बनती है, कोई कोई भी दाल बना रहे हो उसके में हींग का तड़का देना चाहिए ताकि ये डाइजेशन में अच्छा हो। तो एक अच्छा सा बॉईल आ जाए ना, एक दो मिनट तक इस तरह से बॉईल हो जाए, उसके बाद ही इसमें तड़का डालना है।
तो एकदम यमी सी राइस के साथ परफेक्ट जाए ऐसी दाल हमारी रेडी है। तो एक दो चीज़ और डालेंगे इसे टेस्टी बनाने के लिए। तो हमारे यहाँ जनरली क्या होता है कि इसमें गुड़ जाता है अच्छे से, तो टू टेबल स्पून गुड़ जाएगा तो उसको बैलेंस करने के लिए इमली का पानी डाला जाता है या फिर कोकम भी डालते हैं। पर मैं आज नींबू डालूँगी क्योंकि बच्चे लोगों को इमली का फ्लेवर इतना ज़्यादा पसंद नहीं आता। तो टमाटर भी डाला था एक बिग साइज़ का और साथ में यहाँ पे हम लोग नींबू का रस भी डाल देंगे। सब्जी यहाँ पे रेडी है तो मैंने थोड़ा सा को गरम मसाला एंड क्यूमिन कोरिएंडर पाउडर डाल दिया है। मिक्स करके आधे मिनट तक इसे रखेंगे, फिर स्टोव को कर देंगे टर्न ऑफ। अगर आपको ग्रेवी वाली सब्जी बनानी हो ना तो यहाँ पे पानी डाल के एडजस्ट कर लीजिए, गरम-गरम पानी डालिए तो परफेक्ट ग्रेवी वाली सब्जी भी हो जाती है। साथ में थोड़ा सा गरम मसाला या कढ़ाई मसाला डाल दें ना तो एकदम विंटर में खाने का मन कर जाए ना, इतनी परफेक्ट सब्जी बनती है ये। और हेल्दी भी बहुत ज़्यादा है क्योंकि हम लोगों ने सोया वड़ी डाली थी इसमें। दाल को अच्छे से बॉईल करना है, थोड़ी और देर like four to five minutes low flame पे रख देना है तो इसका फ्लेवर बहुत अच्छे से आता है। तो हाफ यहाँ पे लाइम मैंने डाल दिया है। जैसे मैंने बोला ना इमली डालना चाहो तो एक दो चम्मच इमली का पल्प यहाँ पे डाल दीजिए या फिर आ, कोकम डाल दीजिए। जो ट्रेडिशनली मोस्टली इमली का पल्प जाता है यहाँ पे खटाई के लिए। हमारे यहाँ पे रेगुलर में पर नींबू का रस ही जनरली डालते हैं लोग। तो ये दाल हमारी रेडी है, सब्जी भी रेडी है और राइस भी हो गया है। वेदांत अभी खाने वाला है तो उसके लिए मैं बना रही हूँ रोटियाँ। अभी वेदांत का स्कूल का स्केड्यूल भी बहुत इधर उधर हो रहा है तो उसके हिसाब से ही हमारा सब कुछ चल रहा है। उसके हिसाब से ही हम खाने का और लंच का, डिनर का सब कुछ हो रहा है। वेदांत खा लेगा, उसके बाद उसे जाऊंगी स्कूल ड्रॉप करने के लिए। उसके बाद मैं चली गई थी क्रोगर उसे ड्रॉप करने के बाद, क्योंकि एक दो फ्रूट्स लाने थे, घर में फ्रूट्स बिल्कुल भी नहीं आए थे वीकेंड में, एक दो ही आए थे तो मैंने सोचा इसे ड्रॉप करते समय ले आऊँ। तो स्ट्रॉबेरी और ऐसे फ्रूट्स होते हैं ना वो बहुत दिनों तक स्टोर करें ना तो ख़राब हो जाते हैं, तो जितना चाहिए ना उतना ही पैकेट्स में लाती हूँ, दो तीन दिन तक चल जाए उतना ही, ख़त्म हो जाए तो फिर इस तरह से बीच में चली जाती हूँ। और स्टोर में गए हो ना तो फिर एक दो चीज़ तो आती ही नहीं, कई बार होता है ना एक दो चीज़ लेने गए और एक दो साथ में और उठा के ले आए। तो थोड़ा सा और भी फ्रूट्स और एक दो वेजिटेबल्स मुझे जो भी दिख गए वो मैंने उठा लिए। और वेदर सुबह कैसा था ना, एकदम सनी जैसा था, अभी वेदर हो गया है ख़राब फिर से। तो यहाँ पे वेदर का ऐसा ही है, पूरा विंटर ऐसा जाता है ना कि ऐसा ऐसा लगे कि समर कब आए। वैसे यहाँ पे हम साउथ में रहते हैं तो नॉर्थ जितना प्रॉब्लम नहीं होता, फिर भी स्नो नहीं हो इतना कि स्नो कई कई बार तो पूरे सीज़न में एक भी बार स्नो नहीं गिरता, तीन चार साल में एक बार स्नो थोड़ा सा गिर जाता है। अभी तो तीन चार साल हो ही गए ऑलमोस्ट, तभी स्नोफॉल हुआ ही नहीं है। तो बट ठंडा तो रहता है, टेम्परेचर डाउन तो अच्छा खासा रहता है।
और मैं अभी डिनर की प्रिपरेशन कर रही हूँ तो यहाँ पे जो वीट के फाड़ा बोलते हैं, हमारे यहाँ पे इसे cracked wheat बोलते हैं, दलिया बोलते हैं शायद नॉर्थ में इसे तो वही मैंने लिया है वन एंड हाफ़ कप। तो इसे वॉश करके भी यूज़ कर सकते हैं, पर मुझे इसे रोस्ट करना है तो क्या करूँगी, इस तरह से कपड़े से अच्छे से घीस घीस के ऊपर का जो भी कचरा है ना वो निकाल लूँगी। छन्नी से भी थोड़ा सा छान लिया था मैं, ताकि जो भी छोटा छोटा पार्टिकल जो लगे हुए हैं ना वो निकल जाए। तो इसको मुझे करना है घी में रोस्ट। तो आप इसे वॉश करके भी इस तरह से ड्राई करके घी में रोस्ट कर लीजिए। तो इसे कुक करने से पहले इस तरह से एक से आधा चम्मच घी एटलीस्ट डाल दीजिए और फिर इसे रोस्ट कर लीजिए। Low to low medium flame पे इसे करना है रोस्ट। तो इससे फ्लेवर एकदम अलग आएगा और एकदम नटी सा टेक्सचर भी आएगा और एकदम फुली फुली सी बनेगी ये। जैसे हम सूजी को भी कई बार बनाते हैं, अच्छे से रोस्ट करेंगे तो फ्लेवर अच्छा आता है उसी तरह से। तो तीन चार मिनट मुझे लगे, उसके बाद यहाँ पे बाकी की प्रिपरेशन कर लेंगे। तो मैं cracked wheat की यहाँ पे khichdi बना रही हूँ गेहूँ के फाड़े की khichdi बोलते हैं हमारे यहाँ पे, fada khichdi. और यहाँ पे मैंने हाफ कप लिया है राइस और हाफ कप मूंग दाल ली है मिक्स वाली, जो स्किन वाली आती है ना, ग्रीन वाली और जो येलो वाली आती है दोनों। यहाँ पे गार्लिक, जिंजर और टर्मरिक को मैंने पेस्ट कर लिया है। और आज मैं बनाऊंगी इसे इंस्टेंट पॉट में, ताकि ये लाइक टू थ्री आवर्स तो कम से कम अच्छे से गर्म रहती है, इसमें वार्म रहती है। तो घी ले लिया है, घी में मस्टर्ड सीड्स और जीरा डाल दिया है, थोड़ा सा अजवाइन और करी पत्ता डाल दिया है। यहाँ पे केटल में मैं पानी गर्म करने के लिए रख दूंगी ताकि ये cooking प्रोसेस फटाफट से हो जाए। और ये khichdi है ना, फटाफट से गर्मा गर्म खाएंगे ना तो जैसे कुक हो जाए गर्मा गर्म तो बहुत टेस्टी लगती है। यहाँ पे मैंने हींग डाल दिया है और अराउंड एक से डेढ़ टेबल स्पून जितना गार्लिक, जिंजर और टर्मरिक की पेस्ट डाली है। और एक हाफ अनियन मैंने चॉप करके डाला था। अनियन को अच्छे से पकाएंगे, रोस्ट करेंगे। सॉल्ट डाल देंगे इसमें और इसे इससे cooking प्रोसेस भी स्पीड अप हो जाएगी। थोड़ा सा घी मैंने और डाला था, आधा चम्मच जितना। और ये देखिए ऑलमोस्ट लाइक हाफ वे कुक हो गया है। तो यहाँ पे एक टमाटर को चॉप करके डाल दिया है। तो अच्छे से वेजिटेबल्स डाल के बनाएंगे ना तो वन पॉट मील हो जाएगा। और कभी बनाया ना हो ना तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है। इसके साथ और कुछ चीज़ें खाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती, इनफैक्ट अचार या पापड़ की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, ऐसे भी अच्छी लगती है ये। एक पटेटो मीडियम साइज़ का यहाँ पे चॉप करके डाल दिया। और यहाँ पे कॉर्न पीस, ग्रीन बीन्स और कैरेट मिक्स मेरे पास फ्रीज़र में पड़ी थी वो डाल दी। और अगेन सोडा सोया बड़ी जो सुबह डाली थी ना, तो मैंने सोचा अभी भी डाल लूँ khichdi में, तो एक पूरा वन पॉट मील हो जाए। एक कप को मैंने अच्छे से वॉश करके गर्म पानी में थोड़ी देर रख दिया था। उसके बाद उसका सब पानी मैंने स्क्वीज़ आउट कर लिया था। तो इसको भी डाल देंगे और अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। तो वेजिटेबल्स को अच्छे से रोस्ट करना बहुत ज़रूरी है। घी में अच्छे से रोस्ट करेंगे ना तभी उसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। अराउंड तीन से चार मिनट तक मैंने इसे रोस्ट किया। वैसे इतना ज़्यादा टेम्परेचर जाता नहीं है इसमें सौटे करते टाइम।
उसके बाद राइस और दाल जो हमने वॉश करके रखा था, सिर्फ वॉश करके रखा था, उसे मैंने सोक नहीं किया था, उसको डाल देंगे। और जो fada हमने रोस्ट करके रखा था उसको भी डाल देंगे। तो two and half cup total है यहाँ पे ग्रेन्स जो भी डाला है वो। और उसको भी डालने के बाद हमें इसे रोस्ट करना है अराउंड तीन से चार मिनट तक। तो अच्छे से रोस्ट करेंगे तो अब आपकी khichdi एकदम परफेक्ट बनेगी। जैसे पुलाव बनाया हो ना, ऐसा ही फ्लेवर आएगा और एकदम हेल्दी भी है। और कभी ऐसा लगे ना फटाफट से खाना है और एक एक ऐसी खाना है चीज़ जिससे आपको बहुत जल्दी भूख भी ना लगे, तो ये परफेक्ट khichdi है। यहाँ पे थोड़ा सा मैंने डाल दिया है हल्दी पाउडर। तो अराउंड चार से पाँच मिनट तक मिक्स करने के बाद, रोस्ट करने के बाद यहाँ पे डालेंगे पानी। पानी की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा जाती है। यहाँ पे khichdi जो बनाई वो मैंने मीडियम कंसिस्टेंसी की बनाई थी। आपको लूज़ वाली khichdi चाहिए तो जितना पानी यहाँ पे डाला है ना उससे भी ज़्यादा पानी डालना है। तो अराउंड मैंने यहाँ पे सेवन कप्स जितना पानी डाला है बॉइलिंग हॉट वाटर। अगर आपको थोड़ी सी लूज़ वाली khichdi चाहिए ना तो around eight to eight and half cup जितना पानी डाल दीजिए। तो seven cup two cups two and half cups total grains था यहाँ पे, उसके साथ में मैंने डाला है सेवन कप्स पानी। आ, ऐसा लग रहा है ना कि बहुत ज़्यादा पानी है, पर जो दलिया है ना उसमें अच्छे खासा पानी जाता है। और यहाँ पे red chilli powder, Kashmiri red chilli powder डाला ताकि इससे कलर भी अच्छा है। और बहुत ज़्यादा स्पाइसी चाहिए तो थोड़ा सा ग्रीन चिली पेस्ट भी यहाँ पे डाल सकते हो और रेगुलर वाली चिली भी डाल सकते हो अगर स्पाइसीनेस, ये थोड़ी सी स्पाइसी ज़्यादा होना तो बहुत अच्छी लगती है, पर बच्चे लोग इतना स्पाइसी खाते नहीं तो मैंने बहुत ज़्यादा चिली पाउडर नहीं डाला। थोड़ा सा यहाँ पे डाला है गरम मसाला एक्स्ट्रा फ्लेवर के लिए। पानी डालने के बाद सब मसाले को अच्छे से मिक्स करना है, फिर उसमें उबाला है ना उसके बाद ही हमें इसे कवर करके बंद करना है। अगर आप रेगुलर प्रेशर कुकर में बना रहे हैं तब भी इसी तरह से करना है। जब ये इसमें उबाल आ जाए ना पानी डालने के बाद, ताकि मसाले भी अच्छे से मिक्स हो जाए, उसके बाद ही इसकी लीड लगानी है। तो रेगुलर कुकर में इसे कम से कम चार से पाँच विसल लगानी पड़ेगी, जो प्रेशर कुकर होता है ना उसमें। तो ये इंस्टा पॉट में इसे मैं प्रेशर कुक मोड पे रख दूँगी टेन मिनट्स के लिए। और फिर से इवनिंग के टाइम में वेदर थोड़ा सा अच्छा हो गया, अच्छा लग रहा था। वीर को कुछ खाना था तो उसे फटाफट मैंने फ्रूट्स थोड़े से कट कर लिए, अभी दे दूँगी ताकि khichdi रेडी हो जाए, उसके बाद मैं इसे डिनर दे सकूँ। तो यहाँ पे टेन मिनट्स हो गई थी और थोड़ा सा प्रेशर अपने आप ही रिलीज़ हो गया था, तभी मैंने इसे निकाला। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं khichdi हमारी एकदम परफेक्ट हो गई है। तो ये मीडियम कंसिस्टेंसी वाली है। अगर आपको इससे लूज़ चाहिए ना तो one to one and half cup पानी ज़्यादा डाल लीजिए। अगर आप चाहो ना तो इस स्टेज पे भी एकदम बॉइलिंग वाटर डाल दो और फिर दो तीन मिनट तक इसे पका लो, ओपन ही प्रेशर कुक किए बिना ही, तब ये परफेक्ट बन जाती है।
एकदम टेस्टी बनी थी और वेदांत को या उस डैडी को भी उसके डैडी को भी कुछ साथ में देना नहीं पड़ा। मैंने बोला पिकल है घर में बनाया हुआ नींबू का, पर उन लोगों ने कुछ भी नहीं खाया। khichdi बाय इटसेल्फ ही इतनी टेस्टी बनी थी ना, सभी लोगों ने खाया। इसे आप चाहो तो दही दही के साथ भी सर्व कर सकते हो। दही के रायते के साथ ये परफेक्ट जाएगा। वैसे khichdi बाय इटसेल्फ ही बहुत यमी लगती है। ऊपर से थोड़ा सा घी डाल दीजिए ना तो फिर कुछ और ज़रूरत नहीं पड़ती। सिर्फ चीज़ ये है कि गर्मा गर्म सर्व करनी है इसे। तो khichdi खाने के साथ ही आज का व्लॉग भी यहीं पे ख़त्म करते हैं। I hope आप लोगों को व्लॉग्स पसंद आ रहा है। पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। और जो भी कमेंट्स हो, कोई भी सजेशंस हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए ताकि मुझे पता चले। और मिलते हैं अगले व्लॉग में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।